हेलो स्टुएंट्स तो कैसे हैं आप सभी आप सब के लिए फिर से लेकर आ चुके हैं हीमन रिसॉर्स मेंजमेंट की इंपर्टन सीरीज का पार्ट टू जिसमें आपको की कुरीजन नोट्स मिलने वाले हैं जो अगर आपको लिखा होगा तो उसको पढ़के आप जल्दी से समझ सकते हैं और लास्ट में आपको इंपर्टन कोशन जरूर बताऊंगा वह जरूर देखके जाएगा लास्ट पूरी वीडियो तो चले फिर वीडियो को आगे बढ़ाते हैं अगर आपने इससे पहले पार और यह दोनों के लिए सेमीलर सब्जेक्ट है यह मत देखेगा कि और सेम ही आने वाले इसमें चले फिर सबस्वाले मैंजमेंट क्या होता है उसके बारे में बता रख रखा है आपको पूरा समझा तो नहीं पाँगा पर यह आपको एक्स्प्लेंग जरू कर दूँगा क्य यह तो हो गए HRM की इसके बारे में अगर आपको आजाए पहला कुछन तो आपको HRM का आएगा तो आप जितना डाटा मिल सकता है यह पूरा पढ़के जा सकते हैं और AGT चाप सकते हैं तो आपको काफी marks गें कर सकता है HRM में आपको objectives ही पूछ सकता है तो आपको लिए objectives ला करके देगा तो इसके बारे में तो है और इलोबरेट करके लिख सकते हैं ताज आपको एक कोशन में कम से कम 5-6 pages भर के आए तो यह तो गया आपको 6 अब आते आगे अगले पढ़ने पर जो क्या आपको होने वाला है HRM का nature of HRM क्या होता है HRM is important of every organization it is crucial to have an in-depth knowledge of HRM तो देख अप्रोच आए और continuous process HRM continuous process जो हमेशा चलता रहेगा integrative action है functions क्या होता है HRM के तो HRM को अदर सीधा function लिखने जाए तो अच्छी बात नहीं है सबस्वाल आपको definition लिख दी नहीं है पर यह लिख देना है HRM is systematic approach to fill in the gap between तो आभी पूरा एजिटेश लिख सकते हैं तो यह आप प्रिस हिंदी मेडियम वालों को sorry कहाना चाहता हूं English medium में available हैं सारे हिंदी में नहीं available हो पाएंगे तो आप English medium में लिख के आएंगे तो कोई इंपोर्टेंस के HRM की यह सारे ऐसी कुछिंद है जो आपको पेपर में बस लिख के आने हैं सारे नोट्स ऐसी बनाएंगे फालतू कोई ज्यान योगस में सिद्धा काम का ग्यान मिलेगा फुल्फिल्मेंट आप डाइग्राम से बनाए सकते हैं पॉइंट्स में एरो लग अब देख सकते हैं आपको लाइस में इंपर्टेंट कुछिंद बताने थोड़े वा तो आप यह देख लिए मैं तेजर स्कॉल कर रहा हूं वहना आप वीडियो की स्पीड दिरे करके भी समझ सकते हैं सारे कुछिंद्स रोल इमेडिटरल रोल इस पोक्समें रोल अब दे स्कॉल करना पड़ेगा अभी काफी पीडिफ पढ़िए 47 पेजिस की होने वाली है और यह भी हम 15 पेज को पड़े हैं तो आप देख लीजेगा कॉंक्लूजन क्या है चर्म के बारे में तो यह तो हो गया आपका फ़तम यहां पर बाता चैप्टर टू पर जो कि हमान रिसर प्रेट करके लिख पाएंगे एक्जाम के अंदर नेचर क्या होता है चाइड के अंदर पूरे देख लिए सिस्टम पॉर्सपेक्टिव और कंटिनुस परसे से यह भी कॉल्टी अप लाइफ अब्जेक्टिव हो है तो यह तो हो भी आप देख लिजेगा मैं दीजेश कॉ प्रेट लिजेगा अच्छे से और एचर मेनिजर और एचर पॉलिसी क्या होती है तो देखिए जो भी स्टुइंट है इंपोर्टन कुशन तो यह एक तरसे यह सारी इंपोर्टन कुशन ही है इनके बारे में पढ़ लेते हैं तो बस इसी को गुमा तुमा के आपको पॉलिसी ट्रेंडिंग डेवल्पमेंट पॉलिसी और कमपनेशियों पॉलिसी इंटिकेशन ने रिशोट पॉलिसी वर्किंग कंडिशन वेलफर पॉलिसी बेनिफेट्स ऑफ एचर पॉलिसी रिजो इन लास तक रुकिए गा उसी कोई फायद होने वाले इंपोर्टन पर्टिकूल आफ लोलेवल स कि एपुड्ण ओंडैयमाइशं ओफ पॉलिसी फॉलिसी अपरेजमेंट यूर रच के जाएगा में वहले अपक्रेशल सकरते हैं कि आप झालकी इंडॉक्छन इंड़क्षाons जाहिए कर कि घ्यारचपता है देख सकते हैं इंडक्षिन के बारे में पूरा दे रखा है बाकि आपको और भी नोट्स प्रोइड करा दिएगे आप मैसेज कर दीजेगा और यह लास्ट पेज आपका आगया है बेनिफिट्स ऑफ सोशलाइजिशन सोशलाइजिशन भी काफी वाद रिपीटेट कोशन है तो आप इसको भी पढ़ सकते हैं अच्छे से चलिए यह तो हो गए आपको कोशन्स अब वो नोट्स अब आपको कोशन्स दिखा देते हैं ज इसको करेंगा है इसको अधिकर रिक्रुट्मेंट सेलेक्शन क्या होता है देकि जो तो आप कमेंट में जरूर लिखेगा ताकि मुझे पता चले कौन का स्टूरेंट है जो मेरी अभी तक आवाद सुन रहे हैं जिनको फायदा होने वाले कल के एक्जाम में difference between training development and education क्या होता है downsizing is a plan elimination of policy position in organization critical examination statement तो ही देख सकते हैं सारे indirect question भी आ सकते हैं this type के difference between performance appraisal or job evaluation क्या होता है labor welfare big out the need of providing welfare facility to worker short not employee stock option plan क्या होता है HR planning is pre-request for effective management of human resource or distribution between job description or job specification क्या होता है इस type के difference भी काफी बार चप जाता है discussion और specification के बारे में अच्छे सापको difference आना चाहिए और सके side में key points भी आना चाहिए interview क्या होता है इसके significance क्या describe की जिए brief various types of interview used in the selection of employees what is performance appraisal गया होता है इसके बारे में लिखिए होता है we find human resource planning HRP क्या होता है और HRM में difference क्या होता है यह बीज़र रुदी है briefly explain the emerging issues and challenges in HRM 21st century this distinction between job analysis and job description क्या होता है importance of job analysis in HRM discuss 360 degree feedback of performance appraisal यह फिट साहगा है इसके बारे में ऐसे भी बू सकता है workforce diversity क्या होती है define social security and explain its significance in the context of the Indian working condition discuss what problems occurs in human resource planning how can this problem be overcome explain the steps involved in the election process कैसे करते है how does training differ from the development training and development में क्या difference है benefit of performance operation क्या होता है difference between the recruitment selection explain the criteria of promotion employee empowerment and benefits क्या होता है और grievances arise क्या होता है यह काफी important question है यह भी दो बार दो साल से लगाता रहा है तो इसको भी अच्छे से करके जाएगा आपका लास्ट क्या होता है चले फिर वीडियो को इसक खतम करते हैं